जय हिंद, जय भारत, जय पटेल।
धन्यवाद गौतम अंगेरा। देश की आज़ादी में सरदार पटेल का योगदान हमेशा स्मरणीय रहेगा। कैसे युवा उनके विचारों को आज लेकर चल रहे हैं और कैसे वो आज भी सभी के लिए प्रेरणा स्रोत हैं, इस पर अपने विचार रखने आ रहे हैं हरियाणा के हरिचंद।
हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं। हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं। मोहब्बत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। सदन में उपस्थित सम्मानित सभी व्यक्तियों को मेरा सादर प्रणाम। मैं हरिचंद हरीश पेलक, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक, हरियाणा में जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन का विद्यार्थी हूँ और पिछले एक दशक से राष्ट्रीय सेवा योजना का स्वयंसेवक हूँ। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का राष्ट्र के निर्माण में, राष्ट्र के विकास में क्या योगदान है, मैं उस पर अपने विचार प्रेषित करना चाहता हूँ। आज़ादी के बाद के संकटकाल को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पाँच देसी रियासतों को, पूरे देश को एकता के सूत्र में बांधने का कार्य किया। यूँ तो कितना वक्त लगता है पंखों को उड़ान भरने में, यूँ तो कितना वक्त लगता है पंखों को उड़ान भरने में, मकान को घर और घर को मकान बनने में, और कई बार बीत जाती हैं सदियाँ बस सोचने विचारने में, और अगर ठान लें तो कहाँ वक्त लगता है बूंदों को समंदर की दास्तान बनने में। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो सोचते थे वो करते थे, और जो करते थे उसे अंजाम तक पहुंचाते थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल कोई व्यक्ति नहीं है, वो एक व्यक्तित्व है, और व्यक्तित्व कभी नहीं मरता। इतिहास गवाह है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का संपूर्ण जीवन राष्ट्र की सेवा, भारत माता की सेवा में बीता है। हैदराबाद के निजाम कहा करते थे, जब तक सूरज चाँद रहेगा हैदराबाद आजाद रहेगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने ऑपरेशन पोलो के थ्रू भारतीय सेना के जरिए 1948 में ही हैदराबाद को भारत में मिला दिया था। ये उनकी कुशल नेतृत्व, उनकी कुशल क्षमता, कुशल रणनीतिकार का ही परिणाम है। किसानों की समृद्धि के लिए उन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी और उन्होंने कहा कि हमारा देश जब तक तरक्की नहीं करेगा जब तक किसान और मजदूर तरक्की नहीं करेगा।
उनके एकता और अखंडता के सूत्र को आज प्रत्येक भारतवासी के जीवन का आधार माना जाता है। आज सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म दिवस को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाकर एकता और अखंडता के विचार को जन जन तक पहुंचाने का कार्य किया जा रहा है। भारत सरकार ने यूनिटी, स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो भारत की एकता का एक मजबूत स्तंभ है, जो प्रत्येक भारतवासी को हमेशा राष्ट्र की एकता और अखंडता के लिए प्रेरित करता रहता है, हम ऐसे पटेल जी को आज नमन करते हैं। भारत की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखने के लिए हम उन्हें बार-बार नमन करते हैं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।